Hello friends, CKD stock market news channel के अंदर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मैं आपके सामने जिस mutual fund की बात करने जा रहा हूं इसका नाम है Canara Robeco का लार्ज कैप फंड। जी हाँ, नेट एसेट वैल्यू की बात करेंगे बावन रुपए का है। एक साल में रिटर्न देखो काफ़ी कम है, thirteen point six three percent का सी ए जी आर बना के दिया है इन्होंने। तीन साल में देखिए nineteen point one six percent का सी ए जी आर बना के दिया है। पाँच साल में seventeen point five eight percent का सी ए जी आर बना के दिया है। मैक्सिमम बात करेंगे fourteen point five two percent का सी ए जी आर बना के दिया है। देखिए लार्ज कैप कैटेगरी के mutual funds अगर मैं बात करने की चेष्टा करूं तो केवल उन्हीं लोगों को इस कैटेगरी के mutual funds में इन्वेस्ट करना चाहिए जो लोग डेफिनेटली पचास साल के ऊपर निकल गए हैं, क्योंकि वैसे लोगों को क्या करना चाहिए, एक उन्हें पैसे के अंदर सेफ्टी और सिक्योरिटी चाहिए होती है। पर जो नए बंदे हैं या जिनका एज पचास साल से कम है तो वैसे लोगों को मैं चाहूँगा कि आपको फोकस्ड फंड हो, वैल्यू ओरिएंटेड फंड हो, इस कैटेगरी में जाना चाहिए जहाँ पर आपका लार्ज कैप कैटेगरी के अंदर भी स्टेक रहता है। इससे क्या होता है कि आपका रिटर्न भी ठीक ठाक मिलता है, साथ ही साथ आपका जो लार्ज कैप कैटेगरी में इन्वेस्ट करने के लिए जो सेफ्टी होती है वो भी कहीं ना कहीं मेंटेन और बरकरार रहती है। जबकि मैं बात करूंगा कि आप किसी भी कैटेगरी के mutual fund में हो, फ्लक्चुएशन आपको जरूर देखने को मिलेगी। सत्रह रुपये का एनएवी था, गिर के देखिए सोलह रुपये का एनएवी हो गया, फिर देखो सत्रह का एनएवी वापस से चला गया, पच्चीस का एनएवी आया, फिर चौबीस का एनएवी हो गया। तो देखिए फ्लक्चुएशंस तो आपको हर जगह देखने को मिलेगी। आप ये मत समझे कि आपका पैसा mutual fund में है तो जस्ट लाइक आपका फिक्स्ड डिपॉजिट है ये, ऐसा बिल्कुल नहीं है। फिक्स्ड डिपॉजिट से इसका कोई लेना देना नहीं है, दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है। देखिए अल्टीमेटली mutual fund इतना रिटर्न क्यों दे के क्यों दे पाता है, फिक्स्ड डिपॉजिट हो या पोस्ट ऑफिस की किसी भी सेविंग स्कीम से जहां पर आपको fixed rate of return deliver किया जाता है। Mutual fund इस वजह से अलग हो जाता है उनसे कि आपका पैसा इक्विटी के अंदर लगता है। इक्विटी यानी कि sharemarket के अंदर आपका पैसा आता है और sharemarket के अंदर आपका पैसा चूंकि आता है वो एक फंड मैनेजर के द्वारा लाया जाता है, जिसकी वजह से काफ़ी हद तक आप रिस्क ऑलरेडी मिनिमाइज कर लेते हो। अगर आपके पास एक अच्छा फाइनेंशियल एडवाइजर है तो यकीन मानना लॉन्ग टर्म में अगर आप एसआईपी के साथ कंसिस्टेंसी मेंटेन करते चलते हो, नो मैटर what की sharemarket कितना गिर रहा है, sharemarket क्रैश हो रहा है तो होने दो, अगर आपका अगर आपके पास पैसा है तो डेफिनेटली मार्केट क्रैश में अगर आप एक हैंडसम अमाउंट डाल देते हो तो लॉन्ग टर्म में उसका बेनिफिट आपको और भी ज़्यादा देखने को मिलता है। वैल्यू रिसर्च ने इस mutual fund को फाइव आउट ऑफ फाइव रेट किया है। श्री दत्ता भांडवलदार साहब एंड विशाल मिश्रा साहब आपके पैसे को मैनेज करके चल रहे हैं। तो देखिए इस तरीके के mutual fund में ये कॉमन सी बात है कि हो सकता है ये छः सात महीने तक आपको कोई रिटर्न ही ना दें, पर जब भी रिटर्न देंगे तो एक छोटा सा रिटर्न देंगे। पर चूंकि जिनका एज पचास साल के ऊपर हो जाता है तो डेफिनेटली वो लोग आते हैं फिक्स्ड इनकम वाली स्कीम से निकल के आते हैं, जहां पर उनको सात आठ परसेंट के हिसाब से ही रिटर्न डिलीवर करके दिया जाता है, जहां पर पैसा ऑलमोस्ट सात आठ नौ साल में ही पैसा डबल होता है। तो इस केस में अगर वो लार्ज कैप कैटेगरी के mutual fund में आ भी जाते हैं तो दस साल में उन्हें दो तीन गुना पैसा मिल जाता है, वो उनके लिए मोर देन इनफ होता है। तीन महीने में देखो निगेटिव में है पॉइंट एट टू परसेंट का, तीन महीने में कोई भी रिटर्न इस mutual fund ने बना के नहीं दिया। छह महीने में देखो thirteen point two four percent का एब्सोल्यूट है ये।
एक साल में देखिए thirteen point six three percent का है, तीन साल में देखिए sixty nine point one eight percent का है। तीन साल में भी पैसा डबल नहीं हुआ, हालाँकि पाँच साल के बाद पैसा डबल हो गया, एक लाख रुपए का एक लाख चौबीस हज़ार रुपये केवल प्रॉफिट के तौर पे इन्होंने बना के दिया। पिछले दस साल में बात करेंगे तो न केवल पैसा डबल हुआ, बल्कि देखिए पिछले दस साल में तीन गुना हो गया। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि mutual fund आपको यही चीज़ फिक्स फिक्स्ड इनकम वाली स्कीम से अलग बना देता है। पिछले दस साल में देखिए एक लाख रुपए को तीन लाख सत्तर हज़ार रुपये इन्होंने बना के दिया है। रिस्क mutual fund के अंदर वेरी हाई रहता है क्योंकि आपका पैसा sharemarket के अंदर आता है और sharemarket शॉर्ट टर्म में बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है। Canara Robeco blue chip equity fund direct plan growth की बात करके चल रहा हूँ। जी हाँ, Canara Robeco blue chip equity fund direct plan growth की बात कर रहा हूँ और ये एक लार्ज कैप कैटेगरी का mutual fund है। दस हज़ार तीन सौ पैंतीस करोड़ का ये असेट साइज है, यानी कि काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स का भरोसा भी है। और मैं ये चाहता हूँ कि मेरे भाई जिनका एज पचास साल से ऊपर है, वैसे ही लोग इस तरीके के फंड्स में invest करें, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा भी रिस्क ले सकते हो तो वैल्यू ओरिएंटेड कैटेगरी के mutual funds हो या फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के mutual funds हो या फिर मल्टी कैप कैटेगरी के mutual funds हो या फोकस्ड फंड हो, इस तरीके के अगर आप mutual fund में invest करोगे, अगर आपका एज पचास साल से कम है, तब आपको एक हैंडसम रिटर्न भी मिल जाता है। साथ ही साथ चूंकि आपका पैसा ये चाहते हो कि लार्ज कैप कैटेगरी के शेयर्स में आपका पैसा लगे, तो उस चीज़ की भी आपकी मनोकामना पूरी हो, पूरी हो जाती है। हालांकि इस mutual fund की बात करेंगे तो एक्सपेंस रेशियो बहुत छोटा सा है, पर जी हाँ रिटर्न भी इनका काफ़ी कम है, पॉइंट फोर फाइव परसेंट का ये आपसे एक्सपेंस रेशियो चार्ज करके चल रहे हैं। एक्सपेंस रेशियो एक खर्चा है, जब आप mutual fund के द्वारा sharemarket में शेयर्स का खरीद बेच करते हो तो होता क्या है कि जो बंदा आपके पैसे को मैनेज करके चल रहा होता है उसको कुछ कमीशन चाहिए होता है, उसी कमीशन को बोल देते हो एक्सपेंस रेशियो। और Canara Robeco blue chip fund के केस में है ये expense ratio point four five percent का, three point five zero percent का ये कैश होल्ड करके चल रहे हैं। S and P B S E hundred total return index को इन्होंने बेंचमार्क के तौर पे सेलेक्ट किया है। प्लान आपका ग्रोथ है, हमेशा सेलेक्ट करें ग्रोथ प्लान और डिविडेंड प्लान को कोशिश करें अवॉइड करें। आप हमेशा सेलेक्ट करें डायरेक्ट प्लान, कोशिश करें कि रेगुलर प्लान को अवॉइड करें। एक साल के अंदर निकलने की कोशिश करेंगे तो देखिए आप एक परसेंट का आपसे एग्जिट लोड पड़ जाएगा। ये देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, exit load of one percent if redeemed within one year, same for S I P. तो आप ये देखिए किन किन सेक्टर्स के अंदर आपका पैसा पड़ा हुआ है। तो सबसे ज़्यादा जो इन्होंने प्रायोरिटी दी है फाइनेंशियल सेक्टर को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी इन्होंने दे दी है thirty two point three three percent. इसके बाद देखिए टेक्नोलॉजी सेक्टर को इन्होंने प्रायोरिटी दी है eleven point seven two percent का पैसा इन्होंने एग्जीक्यूट किया है। एनर्जी देखिए eight point two eight percent पैसा डिस्ट्रीब्यूट किया है। Consumer staples, automobile, health care, construction, communication, capital goods, services, material, consumer discretionary, insurance, textile, chemical, metals and mining जैसे कुछ सेक्टर्स हैं जहां पर आपका पैसा लगा हुआ है। अब बात करेंगे उन सेक्टर्स के अंदर किन किन शेयर्स के अंदर पैसा पड़ा हुआ है। तो देखिए अभी भी ये एच डी एफ सी बैंक की दुनिया से बाहर नहीं आ पाए हैं। हालांकि एच डी एफ सी बैंक एक मोटा हाथी है, तो जब मोटा हाथी तो भागता तो है नहीं मेरे भाई, तो डेफिनेटली खिलाना ही पड़ता है। तो उसी चीज़ का ये भुगत रहे हैं कि पिछले तीन सालों से H D F C bank, पिछले तीन महीनों से, पिछले तीन महीनों से H D F C bank के अंदर कोई रिटर्न बना के दिया नहीं है। तो देखो इस mutual fund ने भी तीन महीनों से कुछ भी रिटर्न बना के नहीं दिया है। Nine point one one percent stake H D F C bank के अंदर लगा हुआ है। हालांकि H D F C bank फिलहाल मोटा हाथी है तो डेफिनेटली बैंक तो अच्छा ही है।
ICICI bank, Infosys limited, Reliance Industries, L N T, Bharti Airtel, Bajaj finance, ये सारे शेयर्स हैं जहां पर आपका पैसा पड़ा हुआ है। Bajaj finance, TCS, ITC limited, Axis bank, State Bank of India, UltraTech cement, Hindustan Unilever, ये जो नाम पढ़ रहा हूँ ना ये सारे शेयर्स हैं। NTPC, Sun pharmaceutical, Maruti Suzuki, Kotak Mahindra bank, Tata Motors, HCL technology, Titan company, Cholamandalam investment and finance company, Bharat electric electronics, IndusInd bank, Mahindra and Mahindra, InterGlobe aviation, यही इंटरग्लोब एविएशन जानते हो ना, इंडिगो एयरलाइंस का नाम सुना होगा, वो यही है। United Spirit, Max health care, Bajaj auto, Siemens limited, ABB India, SBI life insurance company limited, Page Industries, doctor Reddy's laboratories, Abbott India, PI PI Industries, Tata steel, Sona BLW precision forgings, Avenue Supermart, Nestle India, Indian hotels, Tata consumer, REC limited, Jio financial services, Ashok Leyland, NIIT technology, Zomato limited. ये कुछ शेयर्स हैं जहां पर आपका पैसा पड़ा हुआ है। इसके साथ साथ Canara Robeco mutual fund asset management company के बारे में बात करेंगे तो छिहत्तर हज़ार चार सौ उनतालीस करोड़ का इनका असेट अंडर मैनेजमेंट है और टोटल इक्यासी स्कीम्स के साथ ही आते हैं। तो चलिए एक क्वेश्चन की बात कर लेते हैं चल के। देखिए मनोहर जाधव जी का मैसेज है, give two alternative of index fund. Index fund का इनको ऑल्टरनेट चाहिए और दो ऑल्टरनेट चाहिए, तो मैं दो तो नहीं, मैं चार अल्टरनेट दे देता हूँ। नंबर एक, अगर आपका एज पचास साल से कम है तो ऑल्टरनेट रहेगा वैल्यू ओरिएंटेड फंड्स को आप सेलेक्ट कर सकते हो। आप फोकस्ड फंड को भी सेलेक्ट कर, कर सकते हो क्योंकि वहाँ पर भी लार्ज कैप के अंदर स्टेक चला जाता है। इसके साथ साथ आप सेलेक्ट कर सकते हो किस किस किन फंड्स को, मल्टी कैप कैटेगरी के फंड्स को सेलेक्ट सेलेक्ट कर सकते हो क्योंकि 25% आपका लार्ज कैप में आ जाता है। इसके साथ साथ फोर्थ नंबर पे आप प्रायोरिटी दे सकते हो किसको, फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के mutual funds को, क्योंकि फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के mutual funds में फंड मैनेजर को ये अधिकार दिया जाता है कि आप अपनी और मार्केट की फ्लेक्सिबिलिटी के हिसाब से शेयर्स में पैसा इन्वेस्ट करें। तो जनरली फंड मैनेजर क्या करता है, वो सेफेस्ट साइड ही रहता है, जिसकी वजह से काफ़ी सारे शेयर्स लार्ज कैप कैटेगरी के वो अपने पोर्टफोलियो में शामिल करके रख लेता है। तो ये चार ऑल्टरनेट हो सकते हैं। अगर आप इंडेक्स फंड की बात करेंगे कि दो ऐसे कौन से इंडेक्स फंड है जो बेस्ट हैं, तो सबसे पहला जो इंडेक्स फंड है H D F C index S and P B S E Sensex direct plan group, जिसने सभी इंडेक्स फंड को बीट करके रखा हुआ है, जो कि चूँकि क्योंकि ये जो फंड है H D F C index fund, ये लार्ज कैप कैटेगरी से होकर के आता है। इसके साथ साथ बात करेंगे आपका, आप ई टी एफ में भी इन्वेस्ट कर सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे निफ्टी फिफ्टी बीस खरीद सकते हो, आप सेंसेक्स बीस के पास भी जा सकते हो। एक कमेंट आया है, पवन कुमार जी का आया है, अभी इन्वेस्ट कर सकते हैं क्या? आप इन्वेस्ट किस mutual fund में कर सकते हो ये आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछें। पर जी हाँ, शेयर मार्केट गिर रहा है तो अगर आप लमसम के लिए पैसा रखे हुए थे तो स्मॉल क्वांटिटी में आप पैसा डिप्लॉय करते जाइए, चार से चार से छः बार में डेफिनेटली पूरा पैसा डिप्लॉय कर दीजिए और फिर उसके बाद देखिए कि किस तरीके से रिटर्न आगे मिलते हुए देखने को मिलेगा।
सैंडी सैंडी 241 जी का मैसेज है, पाँच से छः डिफरेंट कैटेगरीज को क्लब करके पोर्टफोलियो बनाने से बेटर बेटर क्या दो तीन सिर्फ मल्टी कैप फंड ही ना रख लिए जाएं, जो कि 25 परसेंट ईच मार्केट कैप में डाइवर्सिफाई करूं करते हैं। ऐसा करने से हमेशा परसेंटेज एलोकेशन मार्केट कैप में भी बना रहेगा। देखिए ये आपकी सोच बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी सोच है, पर देखिए क्या होगा, आप लॉन्ग टर्म में जाके फंस जाएंगे एक जगह पे जाके। वो फंस इस तरीके से जाएंगे, अगर आपका मल्टी कैप कैटेगरी का जो दाव है अगर वो ठीक बैठा तब तो बहुत अच्छा रिटर्न आप बना के ले जा पाएंगे और कंसिस्टेंसी के साथ बना के ले जा पाएंगे। पर लॉन्ग टर्म में क्या देखने को मिला है, एग्जाम्पल के तौर पे चलिए स्मॉल कैप की बात करते हैं जिसने सबसे अच्छा रिटर्न डिलीवर करके दिया है। तो मल्टी जो लोग स्मॉल कैप कैटेगरी में बहुत ज़्यादा रिस्क ले सकते हैं, तो मान लेते हैं कि किसी बंदे ने दो स्मॉल कैप ही सेलेक्ट कर लिए, ठीक, जबकि स्मॉल कैप कैटेगरी के mutual funds की बात करेंगे तो sharemarket में कम से कम कम से कम स्मॉल कैप कैटेगरी के mutual funds होंगे ऑलमोस्ट, मैं बात कर लेता हूँ तीस स्मॉल कैप रख लेते हैं, ठीक। तो तीस स्मॉल कैप में केवल आपने दो सेलेक्ट किए, हमें कैसे पता चलेगा कि वो तीस के तीस के अंदर जो आपने दो स्मॉल कैप सेलेक्ट किए हैं वही बेस्ट निकलेंगे, ठीक। आपका चूंकि पॉइंट है मार्केट कैप से, मार्केट कैप के हिसाब से इन्वेस्ट ना करके हम मल्टी कैप ले लें क्योंकि 25 परसेंट ईच आ जाएगा, ये जाके आप फंस जाएंगे। क्योंकि देखिए है क्या कि आपका एज के हिसाब से, देखिए आपको अगर आपका एज फोर्टी फोर्टी ईयर्स से नीचे है तो एक स्मॉल कैप कैटेगरी का पर्टिकुलर mutual fund लो। उससे क्या होगा कि वो mutual fund अगर अच्छा निकल गया और टाइम टू टाइम अगर आपने रिव्यू करवाया पोर्टफोलियो का, तो पॉसिबल ये है कि 25 परसेंट से ज़्यादा के ऊपर का सी वो डाल के चला जाएगा। आप अगर मल्टी कैप कैटेगरी के mutual fund ले रहे हो तो जब sharemarket गिरेगा तो वो गिरते टाइम हेल्प करेगा, पर जब बुल रन आएगा तो मजा आपको स्मॉल कैप देगा। तो इस तरीके के ये इंपॉर्टेंट है कि आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करके चलें। तो कभी भी आप ये कोशिश ना करें कि मल्टी कैप की तुलना आप स्मॉल कैप, इंडिविजुअल या मिड कैप से नहीं कर सकते हो। जी हाँ, पर आप मल्टी कैप कैटेगरी की तुलना फ्लेक्सी कैप से कर सकते हो। आप यहाँ पर ये बोल सकते हो कि फ्लेक्सी कैप की जगह मैं मल्टी कैप ले लूँ, तो ये चीज़ सही रहेगा। 1072 का मैसेज है, सर एक एसडब्ल्यूपी का वीडियो बनाओ, हर महीना पैसा निकाल के कैपिटल भी बढ़ता है, ऐसा बताते हैं, क्या सही है हाइब्रिड फंड का? तो जो मैं समझ पा रहा हूँ आपको systematic investment systematic withdrawal plan के बारे में जानना है, तो चलिए चलते। तो देखिए मैं बात कर रहा हूँ, बिल्कुल शुरुआत से बात करते हैं कि आपका एसआईपी सिस्टमेटिक investment प्लान, मैं ये बात करके चल रहा हूँ कि किसी बंदे का एज एक्स वाई जेड का जो एज है या उम्र है वो 40 साल की है, तो 20 साल के लिए वो इन्वेस्ट करना चाहता है और 60 साल के बाद वो जाके रिटायर कर जाएगा। तो मंथली इन्वेस्ट investment में जनरल पब्लिक की बात कर रहा हूँ, मैक्सिमम लोग दस हज़ार रुपये ही हर महीने डिप्लॉय करते हैं sharemarket में मैक्सिमम पब्लिक। तो दस हज़ार रुपये किसी बंदे का महीना जा रहा है। रिटर्न में मान के चल रहा हूँ आपके पास एक मिड कैप कैटेगरी का या एक स्मॉल कैप कैटेगरी का mutual fund है या फिर एक मल्टी कैप कैटेगरी का mutual fund पकड़े हुए हैं, तो जहां पर आपको अट्ठारह परसेंट के सी ए जी आर के हिसाब से रिटर्न देते हुए देखने को मिल रहा है। अगर आपको कोई अठारह परसेंट के हिसाब से रिटर्न बना के दे दे और बीस साल चूंकि आप रुकने वाले हो, यानी कि साठ साल के बाद रिटायर कर जाओगे, तो टोटल रिटर्न देखिए आप 24 लाख रुपए आपका टोटल जमा हो जाएगा 20 साल में। एस्टिमेटेड जो रिटर्न आपको मिल सकता है कितना, ऊपर अगर ऊपर वाली कंडीशन अगर फुल फुलफिल हुई, दो करोड़ दस लाख चौंतीस हज़ार आठ सौ बहत्तर रुपये आपको मिल जाएगा। टोटल बात करते हैं दो करोड़ चौंतीस लाख चौंतीस हज़ार आठ सौ बहत्तर करोड़ का आपका टोटल कॉर्पस बन जाएगा। तो देखिए दो करोड़ चौंतीस लाख चौंतीस हज़ार आठ सौ बहत्तर रुपये टोटल आपका कॉर्पस बन गया। अब आप इस पैसे को जब आपका ये साठ साल हो जाएगा तब आप इसको विड्रॉ करने की चेष्टा करोगे, तो आप क्या करोगे, सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान को एक्टिवेट कर लोगे। ये सिंपल है, जब आप mutual fund आप विड्रॉ करना चाहेंगे और आपके पास एक हैंडसम कॉर्पस आ जाएगा तो सिंपल है, आपके पास जिस भी ऐप के पास आप मेंटेन करके चल रहे हो उसको स्विच कर देना किस पर, एस डब्ल्यू पी प्लान पर। तो हर महीने आपके पास एक निश्चित यूनिट्स बिक जाया करेंगे और पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा, तो जस्ट लाइक पेंशन की तरह। तो अब चलते हैं कि अगर आप इस दो करोड़ चौंतीस लाख रुपए को विड्रॉ करोगे तो किस तरीके से ये काम करता है। तो अब मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। तो देखिए इनिशियल investment आपका कितना था, दो करोड़ चौंतीस लाख रुपए का। तो देखिए टोटल आपकी एज आज की डेट पे है साठ साल और दो करोड़ चौंतीस लाख आपके पास पड़ा हुआ है, ठीक है। और सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान का मतलब क्या होता है, ये जस्ट लाइक पेंशन की तरह होता है कि आपको हर महीने एक पेंशन की तरह अमाउंट मिलता रहेगा। तो आपने किसी भी mutual fund के अंदर, किसी भी ऐसे mutual fund के अंदर आपने पैसा डाल दिया, ये दो करोड़ चौंतीस लाख, चूंकि आप अठारह परसेंट का रिटर्न ले रहे थे तो उसमें बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन थी। पर जब आप एस डब्ल्यू पी एक्टिवेट करोगे तब आपको ऐसा mutual fund चुनना पड़ेगा जहां पर रिस्क ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल हो, पर रिटर्न भले ही सप्रेस्ड हो जाए, वो रिटर्न भले ही दस परसेंट दे दे, नौ परसेंट दे दे, आठ परसेंट दे दे, पर कंटिन्यूटी रहनी चाहिए रिटर्न के अंदर। तो मैं बात करके चल रहा हूँ दो करोड़ चौंतीस लाख आपके पास इनिशियल investment है और किसी भी ऐसे mutual fund में पैसा डाला आपने जो केवल आपको नौ परसेंट का रिटर्न दे दे साल का। अब ऐसा कौन सा mutual fund हो सकता है? तो सबसे अच्छा जो कैटेगरी मानते हैं वो है balance advantage fund. Balance advantage fund के अंदर आपका गोल्ड के अंदर भी पैसा जाता है, फिक्स्ड इनकम स्कीम्स के अंदर भी आपका पैसा जाता है और एक छोटा सा अमाउंट आपका चला जाता है इक्विटी की तरफ। तो इस वजह से बैलेंस एडवांटेज फंड का हालांकि बारह परसेंट के आसपास का सी ए जी आर रहता है, फिर भी मैं ये मान के चल रहा हूँ आपके पास कुछ ऐसा बैलेंस एडवांटेज फंड है जो केवल साल में नौ परसेंट ही दे दे। और आपका एज है, आप कितने साल तक इसको लोगे, तीस साल तक मान के चल रहा हूं कि आपको तीस साल तक पैसा और चाहिए, यानी कि नब्बे साल तक पैसा चाहिए। कितना पैसा चाहिए? हालांकि जब आप बीस साल बाद की बात करेंगे तो बहुत ज़्यादा महंगाई बढ़ जाएगी। तो मैं मान के चल रहा हूँ मुझे हर महीने जो पेंशन चाहिए वो चाहिए एक लाख बीस हज़ार रुपये हर महीना। तो देखिए हर महीना आप एक लाख बीस हज़ार रुपये ले रहे हो, कब तक लोगे? तीस साल तक ये लोगे। और इसके साथ साथ एनुअल रिटर्न कितना मिल रहा है? नौ परसेंट का। तो टोटल पेंशन आप निकाल लोगे, पता है कितनी? चार करोड़ बत्तीस लाख रुपए निकाल लोगे। चार करोड़ बत्तीस लाख रुपए निकाल लोगे, एक लाख बीस हज़ार रुपये हर महीना और तीस साल तक ये काम आप खत्म कर दोगे। फिर भी आपके पास बचेगा कितना? बारह करोड़ तैंतीस लाख अट्ठावन हज़ार पाँच सौ चौरानवे रुपये। ये कैसे बच गया? ये ऐसे बच गया मेरे भाई कि देखिए जो ये बारह करोड़ रुपए बचा है ये इस तरीके से बच गया कि आपने जो विड्रॉ किया उस पर रिटर्न कुछ ज़्यादा ही मिल रहा था। अब चलिए बात करते हैं कि क्या प्रोसीजर रहा। सबसे पहले आपके पास दो करोड़ पहले महीने आपके पास दो करोड़ चौंतीस लाख रुपए था, उस पर नौ परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट की बात करेंगे तो एक लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ रुपये आपको मिल रहा था। निकाला आपने कितना? केवल एक सौ एक, केवल एक लाख बीस हज़ार रुपये ही आपने निकाला, फिर भी आपके पास दो करोड़ चौंतीस लाख चौवन हज़ार छः सौ। इस तरीके से जब आप निकालते चले जाओगे तो आपके पास इंटरेस्ट के ऊपर भी इंटरेस्ट मिलेगा, यानी कि जो इंटरेस्ट जितना आप साल भर में कमाया उसके ऊपर भी इंटरेस्ट मिलेगा, और निकाल जितना आपको इंटरेस्ट मिल रहा था उससे भी कम आप निकाल रहे थे पैसा। तो इस वजह से क्या होता है, धीरे धीरे जो कंपाउंडिंग का बेनिफिट है वो यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब ये बारह करोड़ तैंतीस लाख क्या करोगे आप इस पैसे का? तो डेफिनेटली ये आप अपने लिए, अपने पीछे, अपने घर वालों के लिए छोड़ के जा पाएंगे। तो ये एक mutual fund के अंदर बहुत सही सिस्टम रहता है कि अगर आप कंसिस्टेंसी के साथ बीस तीस साल तक अच्छे से पैसे को मैनेज करें और उसके बाद एस डब्ल्यू पी एक्टिवेट करके चुपचाप अपने बुढ़ापे के एंजॉय करें पेंशन के रूप में पैसे को लेकर के, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ से बदल जाती है। मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। बहुत बहुत धन्यवाद।